Good morning students. Today we are going to study exercise 5.4. What is the first question in exercise 5.4? Write five fractions equivalent to each of the following. That means जो Fractions हमें दिए गए हैं हमें उनके फाइव इक्विवेलेंट Fractions निकालने हैं। सो, पहला क्या है? टू बाय थ्री। तो टू बाय थ्री के फाइव इक्विवेलेंट Fractions निकालने के लिए हमें टू बाय थ्री को किससे किससे मल्टीप्लाई करना है? पहले टू से, देन थ्री से, देन फोर से, देन फाइव से, देन सिक्स से। और ऊपर वाला नंबर जिससे मल्टीप्लाई होगा नीचे वाला नंबर भी उसी से मल्टीप्लाई होगा। दैट मीन्स न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर सेम नंबर से मल्टीप्लाई होगा। तो सबसे पहले इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालने के लिए हम टू बाय थ्री को किससे मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर नीचे? टू से। सो क्या आएगा हमारा आंसर? टू टू ज़ा फोर एंड थ्री टू ज़ा सिक्स। देन हम वापिस टू बाय थ्री को किससे मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर नीचे? थ्री से। सो आंसर क्या आ जाएगा? थ्री टू ज़ा क्या होता है? सिक्स एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन। देन अगेन हम क्या करेंगे? टू बाई थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से। सो आंसर क्या आ जाएगा हमारा? फोर टू ज़ा एट एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। देन टू बाई थ्री को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है? फाइव से। सो ऊपर नीचे हम क्या लिखेंगे? फाइव एंड देन मल्टीप्लाई करेंगे। फाइव टू ज़ा क्या होता है? टेन एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। देन हम करेंगे टू बाई थ्री को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? सिक्स से। ऊपर नीचे हमें इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करना है। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड सिक्स थ्री ज़ा एटीन। निकल गए फाइव इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। सो हम क्या लिखेंगे? टू बाय थ्री, देन पहला क्या है? Four by six, then six by nine, then eight by twelve, then ten by fifteen, then twelve by eighteen. अब एक और क्वेश्चन देखते हैं थर्ड नंबर का, थर्टीन बाय सेवनटीन। इसको भी हम ऐसे ही सॉल्व करेंगे। तो थर्टीन बाय सेवनटीन को सबसे पहले हमें ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करना है? टू से। सो थर्टीन टू से क्या हो जाएगा? Twenty six and seventeen to से क्या हो जाएगा? Thirty four. देन हम थर्टीन बाय सेवनटीन को वापिस किससे मल्टीप्लाई करेंगे? ऊपर नीचे थ्री से। सो थर्टीन थ्री से क्या होता है? Thirty nine and seventeen three से क्या होता है? Fifty one. Then thirteen by seventeen को किससे करेंगे ऊपर नीचे? फोर से। सो थर्टीन फोर से क्या हो जाएगा?
52 एंड 17 फोर जा क्या हो जाएगा? 68। Then 13 by 17 को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर नीचे? 5 से। सो 13 फाइव से क्या होता है? 65 एंड 17 फाइव से क्या होता है? 85। Then 13 by 17 multiplied by किससे करेंगे? 6 से। सो 13 सिक्स से क्या होता है? 78 एंड 17 सिक्स से क्या होता है? 102। सो 13 बाय 17 के इक्विवेलेंट फ्रैक्शन कौन कौन से हैं? पहला है 26 by 34, then 39 by 51, then 52 by 68, then 65 by 85, then 78 by 102। इसी तरीके से बाकी के जो क्वेश्चन है वो आपको सेल्फ सॉल्व करना है। नेक्स्ट पूछा है which of the following are the pair of equivalent fractions. आपको पता लगाना है कि जो फ्रैक्शंस के पेयर दिए हैं क्या ये एक दूसरे के इक्विवेलेंट है। सो, हमें इसे फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा? क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सो, हम क्या लिखेंगे? सो, हमें दोनों को क्या करना है? क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। That means 5 से 24 का, सो 5 मल्टीप्लाई 24 एंड 6 मल्टीप्लाई 20। सो जब हम 5 से 24 को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? 120। एंड जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? 6 जीरो ज़ा जीरो एंड 6 टू ज़ा ट्वेल्व। तो दोनों आंसर हमारे सेम आए। अगर मल्टीप्लाई करने के बाद दोनों आंसर सेम आते हैं तो हमें क्या लिखना है? Therefore 5 by 6 and 20 by 24 are two equivalent fractions. इसी तरीके से बाकी के जो क्वेश्चन है आपको सेल्फ सॉल्व करना है, आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। अगर आंसर सेम आते हैं तो लिखना है are two equivalent fraction and अगर आंसर डिफरेंट आते हैं तो आपको लिखना है not equivalent fractions. Next question क्या है? Find the equivalent fraction of 5 by 8 with. हमें 5 बाय 8 के इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालने हैं तो पहला ऑप्शन दिया है उसके न्यूमरेटर में 25 होना चाहिए।
तो फाइव को हम किससे मल्टीप्लाई करें जिससे हमारा न्यूमरेटर जो है वो ट्वेंटी फाइव आए। सो फाइव के टेबल में ट्वेंटी फाइव कहाँ आता है? फाइव टाइम। सो हम ऊपर नीचे ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करेंगे? फाइव से, क्योंकि डिनोमिनेटर जिससे मल्टीप्लाई होता है न्यूमरेटर भी उसी से मल्टीप्लाई होता है। और हमें एज अ न्यूमरेटर क्या चाहिए? Twenty five. सो फाइव फाइव जो क्या होता है? Twenty five and eight five जा फोर्टी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव बाय फोर्टी। एक और क्वेश्चन देखते हैं। डिनोमिनेटर सिक्सटीन होना चाहिए। सो, हमें फाइव बाय एट में एट को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है जिससे डिनोमिनेटर क्या है? सिक्सटीन आए। तो एट के टेबल में सिक्सटीन कैसे आता है, कहां से आता है? जब हम उसको टू से मल्टीप्लाई करते हैं। सो हम ऊपर नीचे क्या लिखेंगे? टू। सो फाइव टू से क्या हो जाएगा? टेन एंड एट टू से क्या हो जाएगा? सिक्सटीन। मिल गया एज ए डिनोमिनेटर सिक्सटीन। इसी तरीके से आपको बाकी के जो क्वेश्चन है सेल्फ सॉल्व करने हैं। नेक्स्ट है fill in the blanks. Five by seven is equal to ten by blank. So इस स्क्वायर में हमें यहाँ पे इसका जो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है वो लिखना है। अब मैंने आपको बताया था कि न्यूमरेटर जिससे मल्टीपल होता है डिनोमिनेटर भी उससे मल्टीपल होता है। या फिर मैं ये कह सकती हूँ कि सबसे पहले हम डिनोमिनेटर का देखते हैं कि डिनोमिनेटर किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, तो न्यूमरेटर भी उसी से मल्टीप्लाई होता है। लेकिन यहाँ पे क्या दिया हुआ है? न्यूमरेटर्स दिए हुए हैं। सो हम न्यूमरेटर के बीच का रिलेशन निकालेंगे। सो फाइव के टेबल में टेन कहाँ आता है? फाइव के टेबल में टेन, फाइव टू टेन आता है। सो अगर यहाँ फाइव टू टेन हो रहा है, that means हमारा डिनोमिनेटर भी किससे मल्टीप्लाई होगा? टू से। सो फाइव टू टेन एंड सेवन टू क्या हो जाएगा? फोर्टीन। तो यहाँ पे क्या आएगा? फोर्टीन। उसी तरीके से अब हमें आगे का निकालना है। सेवन से किस नंबर का मल्टीप्लाई होने से ट्वेंटी वन आता है? सेवन के टेबल में ट्वेंटी वन कहाँ आता है? थ्री टाइम में। सो सेवन थ्री से क्या हुआ? ट्वेंटी वन। तो ऊपर का नंबर भी किससे मल्टीप्लाई होगा? थ्री से। सो फाइव थ्री से क्या हो जाएगा? फिफ्टीन। अब नेक्स्ट में क्या दिया हुआ है? थर्टी। सो फाइव के टेबल में थर्टी कहाँ आता है? फाइव सिक्स थर्टी। That means five का मल्टीप्लाई किससे हुआ है? सिक्स के साथ। तो सेवन का मल्टीप्लाई भी हम किससे करेंगे? सिक्स के साथ। तो सेवन सिक्स क्या होता है? फोर्टी टू। तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टी टू। अब नेक्स्ट नंबर में क्या दिया हुआ है? टेन। सो सेवन के टेबल में टेन कहाँ आता है? टेन टाइम में आता है। सो फाइव का मल्टीप्लाई किसके साथ होगा? टेन के साथ। तो सेवन टेन जा सेवेंटी एंड फाइव टेन जा क्या हो जाएगा? फिफ्टी। तो यहाँ पे क्या आएगा? फिफ्टी। इसी तरीके से सेकंड नंबर का जो क्वेश्चन है आपको सेल्फ सॉल्व करना है, थर्ड नंबर का भी आपको सेल्फ सॉल्व करना है। और सॉल्व हो जाने के बाद उसका पिक खींच के आपको ग्रुप में डालना है और इसकी बार बार प्रैक्टिस करनी है।